हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel. आप सभी के चैनल Pratibha sharma के चैनल में आप सभी को फिर से एक बार स्वागत है दोस्तों। दोस्तों हमेशा की तरह आज फिर मैं किचन की ऐसे ऐसे tips लेके आई हूँ दोस्तों कि आप सभी को बहुत ज़्यादा बचत होने वाली है दोस्तों। तो चलिए वीडियो को देर न करके मैं चलती हूँ फर्स्ट नंबर वन tips में। तो जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे गैस को लेकर के बता रही हूँ कि गैस आज के बढ़ते हुए महंगाई के ज़माने में इतना ज़्यादा महंगा हो गई है गैस दोस्तों कि ये मतलब इसके लिए तो उपाय ज़रूर ही ढूंढना ही चाहिए दोस्तों। तो जैसे कि हमारा गैस एक माह चलता है तो हम ऐसा उपाय ढूंढें कि हमारा गैस डेढ़ माह दो माह चले दोस्तों। तो चलिए इसके लिए मैं उपाय बताती हूँ दोस्तों। दोस्तों जैसे कि सबसे पहले गैस अगर ख़त्म होने लगती है तो कैसे हम पता करें कि कैसे हमारा गैस ख़त्म होने वाली है। ऐसे तो नीले रंग का जलती है गैस, लेकिन जब ख़त्म होने वाली रहती है तो रेड, हल्का पीला या रेड येलो टाइप के हो जाती है दोस्तों। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देखिए एक्सपायर दवाई सभी कोई बिक देते हैं और इसका यूज न जान के या ऐसे भी दवा जो मतलब एक्स्ट्रा हो जाता है तब ठीक हो जाने के बाद तो लोग उसको बिक देते हैं, हम लोग बिक देते हैं न जानते भर में भी। लेकिन दोस्तों आज के बाद आप सभी एक्सपायर दवा कभी मत बिकिएगा। तो चलिए मैं बताती हूँ कि एक्सपायर दवा को क्या करना है और इससे क्या tric करना है कि हमारे गैस कम खर्च, कम बचत, कम खर्च हो। तो सबसे फर्स्ट में एक कटोरा पानी लेना है दोस्तों, उसमें इस तरह से दवा एक डाल देना है निकाल के और इसको अच्छे तरह से घुला लेना है दोस्तों। इस तरह से हाथ से मैच कर कर के अच्छे तरह से घुला लीजिए और बहुत जल्द घुल जाता है दोस्तों, बिल्कुल time नहीं लगती है। उसके बाद थोड़ा सा डिजर्ट सर्फ यानी कि जो हम लोग कपड़ा धोते हैं उसको थोड़ा सा एक चम्मच डाल देना है और उसके बाद यहाँ पे मैं सिरका डाल रही हूँ दोस्तों, यानी कि विनीगर डाल रही हूँ, वाइट विनीगर मैं डाल रही हूँ, आपके पास जो है वो डाल लीजिए दोस्तों। इसको अच्छे तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए हमारा मिक्स करके कैसा हो रहा है दोस्तों, इस तरह से अच्छे तरह से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों चलिए मैं बताती हूँ क्या करना है। उसके बाद एक बड़ा बर्तन में आप दोनों चूल्हा गैस का जो होता है जाली उसको ले लीजिए, एक कटोरा में, एक थाली कुछ में भी, और इसको डाल के लगभग दो तीन मिनट छोड़ दीजिए फूलने के लिए। फिर उसके बाद जब फूल जाए तो अच्छे तरह से इसको ब्रश से साफ़ कर लीजिए। क्या होता है दोस्तों कि इसमें खाना बनाते बनाते गंदा फंस जाता है दोस्तों, तो उससे हमारा जो गैस निकलता है, जो गंदा फंसे हुए में वहीं भी गैस अटक जाता है और हमारा एक्स्ट्रा गैस बर्बाद होता है दोस्तों। और अगर मैं इसको क्लीन रखती हूँ, पूरा मेरा जो इसमें अच्छे से गैस निकलेगा तो हमारा गैस कम खर्च होगा और प्रॉपर तरीके से मेरा खाना भी बनेगा। गैस के फ्लेम धीमा कीजिए और खाना अच्छे तरह से भी बनेगा दोस्तों। क्या है कि मतलब अगर अच्छा से छेद यहाँ पे नहीं रहता है, भर जाता है छेद, तो गैस बाहर निकल नहीं पाती है, जल नहीं पाती है, वो गैस एक्स्ट्रा ही खर्च होती है दोस्तों। तो इस तरह से मैं अच्छे तरह से दोनों तरफ से उलट पलट के साफ़ कर ली हूँ। देखिए कितना गंदा निकला दोस्तों, देख सकते हैं आप सब कितना गंदा निकला है दोस्तों।
और उसके बाद मैं देखिए यहाँ पे बैठा के फिर मैं जला के दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा से जल रहा है दोस्तों। उम्मीद है कि ये ट्रिक आप सभी को पसंद आई होगी, बेहद पसंद आई होगी। चलिए चलती हूँ अब नंबर टू ट्रिक में। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे कई बार खाना बनाने में आटा कुछ भी दाल वगैरह यहाँ पे फंस जाती है तो हमारा जो गैस का बटन है अच्छा से टाइट हो जाता है, अच्छा से काम नहीं करता है, टाइट हो जाता है दोस्तों। तो उसके लिए देखिए इस तरह से दवा का कॉर्नर से हल्का हल्का साफ़ कर लीजिए। बहुत अच्छी ट्रिक मैं बता रही हूँ दोस्तों। और सरसों का तेल लीजिए और इसमें डाल लीजिए दोस्तों। और उसके बाद इसको थोड़ा देर फुला फूलने के बाद देखिए चल लगा के इधर उधर घुमा के कितना ढीला हो जाता है दोस्तों। देख सकते हैं कितना ढीला हो गया है, बहुत ज़्यादा ढीला हो जाता है दोस्तों। और अच्छे तरह से वो जो दवा का खोली है उससे साफ भी हो जाता है। उम्मीद है दोस्तों कि ये भी ट्रिक आप सबको पसंद पड़ा होगा। चलिए नंबर तीसरी ट्रिक में चलती हूँ। इस तरह के दोस्तों अक्सर चाहे छन्नी में हमारा गंदा भर जाता है, चाहे जो हम लोग छानते हैं वो जाके बैठ जाता है, क्योंकि इसमें डब्बल जाली दिया हुआ रहता है और बीच में जाके बैठ जाता है। तो हमें इसको फेंकना नहीं है दोस्तों, अक्सर हम लोग फेंक देते हैं, इसको फेंकना नहीं है दोस्तों। इसको क्या करना है, गैस जला के अच्छे से इसको जला लेना है, बहुत अच्छे से इसको जलाना है दोस्तों। कि मतलब इसको ये नहीं सोचिएगा कि हमारा चाय छन्नी जल रहा है, बिल्कुल नहीं जलेगा दोस्तों। जो भी इसमें गंदा चाय बैठा हुआ रहता है वही जलता है। जल के अपने आप जब बुझ जाए तभी आपको बंद करना है। और गैस को एक बार जब ये जलने लगे तो गैस बंद कर दीजिए आप, और फिर अपने आप ये जल के बुझ जाए तब इसको साफ़ कीजिए। जितना यकीन न माने दोस्तों, जितना इसमें गंदा बैठा हुआ रहता है सारा गंदा इसमें से निकल जाता है दोस्तों। ऐसे ये वीडियो मैं पहले भी शेयर कई बार करी हूँ, तो मैं सोची कि चलिए आज भी आप सभी के पास साथ यह वीडियो शेयर कर देती हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों मेरा बुझ चुका है यहाँ पे। अब मैं इसको क्या करूँगी, इसको देखिए मतलब हल्का हल्का और जो भी जल रहा है मैं अच्छे से जला ली, और इसको मैं अच्छे से इस तरह से हल्के हल्के हाथों से झाड़ लूँगी दोस्तों, ताकि इसमें से जितना भी जला हो वो निकल जाए सभी। और देख सकते हैं दोस्तों अच्छा से शायद आप लोग को, क्योंकि ब्लैक है हमारा इसीलिए नहीं ब्लैक ब्लैक में दिख रहा है दोस्तों। तो देख सकते हैं किस तरह से निकल रहा है दोस्तों। देखिए मैं शुरू में दिखाई थी तो बिल्कुल इसमें नहीं था, जाली नहीं दिख रहा था, बिल्कुल पैक हो गया था। देखिए किस तरह से गिर रहा है, अच्छे से निकाल लेना है दोस्तों। तब भी देखिए कितना गंदा निकल रहा है दोस्तों। मैं हाथ में लेके इसलिए दिखाई क्योंकि ब्लैक ब्लैक दोनों पड़ जा रहा था, तो गंदा आप लोग को पता नहीं चल रहा होगा दोस्तों। तो देखिए, और फिर उसके बाद दोस्तों जो हम गैस चूल्हा का जाली साफ़ किए थे वही इसमें भी मेरा कामयाब हो जाएगा। उसको भी इस उसी में इसको डाल के थोड़ा सा फूलने के लिए छोड़ दीजिए और अच्छे से ब्रश से रगड़ दीजिए, बिल्कुल चमक जाता है दोस्तों, यकीन न माने। ये जो दवा का एक्सपायर दवा जो है बहुत कामयाब होता है दोस्तों और विनेगर इससे एकदम कोई भी बर्तन आप साफ़ कर सकते हैं, बिल्कुल चमक जाता है, देख सकते हैं किस तरह से मेरा लाइट मारने लगा, वो यकीन न माने दोस्तों, बहुत पुराना ये मेरा छन्नी है। और देखिए कितना अच्छा से साफ़ हो चुका है और एक आध बार और इसको अच्छा से साफ़ कर दूँगी तो ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं फिर भी काफ़ी हद से ज़्यादा साफ़ हो चुकी है। चलिए अब नंबर फोर ट्रिक में चलती हूँ दोस्तों, टिप्स में। तो देखिए इस तरह के चछन्नी हम ली हूँ दोस्तों। ये चछन्नी बहुत हमारा का मतलब कामयाब चीज़ है दोस्तों। ऐसा नहीं कि हमें चाय और दूध ही छानने के लिए है काम, बहुत चीज़ में काम देती है दोस्तों। जैसे कि अक्सर हमारा खाना कभी-कभी आकड़ जैसे मिट्टी मिट्टी जैसा लगता है दोस्तों, तो उसका यह नहीं है दोस्तों कि मतलब जब भी हम जीरा पाउडर ला, जीरा सॉरी दोस्तों जीरा लाती हूँ, खड़ा जीरा, तो उसमें अक्सर बहुत ज़्यादा गंदा रहता है दोस्तों। तो उसको कभी भी आप अच्छे से छन्नी में थोड़ा थोड़ा लेके इस तरह से छान लें, उसके बाद डिब्बा में पैक करके रखिए। देखिए कितना मेरा निकल रहा है। मेरा तो यहाँ पे डिब्बा वाला पैक वाला है दोस्तों, ये चलते मेरा थोड़ा सा कम निकल रहा है। लेकिन अक्सर जीरा अगर आप खुला लीजिए तो अक्सर इतना ज़्यादा गंदा निकल जाता है दोस्तों। और अक्सर ऐसा होता है कि कभी-कभी हम लोग खाना खाते हैं तो मिट्टी मिट्टी टाइप के लगता है दोस्तों, और हम लोग पकड़ नहीं पाते हैं। इतने अच्छे से हम लोग खाना बनाए फिर भी क्यों ऐसा खाना लग रहा है। यही कारण है दोस्तों कि इसी सा मसाले के कारण से हमारा खाना मिट्टी मिट्टी जैसा लगता है। तो कभी भी दोस्तों आप लाइए जीरा को तो अच्छे से इसको छान लीजिए इस तरह से चछन्नी में लेके, उसके बाद ही डिब्बा में आप भर के रखिए। तो उम्मीद है कि ये भी ट्रिक आप सभी को टिप्स पसंद आई होगी। चलिए अब चलती हूँ मैं फाइव नंबर टिप्स में। जैसे कि दोस्तों अक्सर हमारा या चिप्स काटने वाला, घिसने वाला चक्कू, कैंची कुछ भी दोस्तों अक्सर हमारा भोथर हो जाता है, काम नहीं करता है। तो इस तरह के दिया लेना है। अक्सर हम लोग दिया जलाते हैं और फेंक देते हैं, लेकिन इसको फेंके नहीं दोस्तों, बहुत कामयाब चीज़ है दोस्तों। इसको हल्का सा गर्म कर लीजिए, ज़्यादा नहीं आपको गर्म करना है, हल्का गर्म करके जिसे मतलब हाथ में मैं पकड़ सकूँ। तो मैं हल्का ही गर्म करके लाई हूँ। और उसके बाद दोस्तों इस तरह से यहाँ पे घिसना है, जिस तरह से हम कुछ भी अदरक वगैरह चाहे नारियल वगैरह जिस तरह से हम लोग घिस के पेस्ट बनाते हैं, उसी तरह से यहाँ पे हमें दिया को घिसना है। इस तरह से घिसने से क्या होता है दोस्तों कि इसका धार जो है से बिल्कुल एकदम तेज हो जाता है दोस्तों, और बहुत अच्छा से काम करना स्टार्ट हो जाता है। इस तरह से आप चाकू में, कैंची में कुछ भी, भी कर सकते हैं दोस्तों, आपका बहुत ज़्यादा कामयाब होने वाला ये भी टिप्स है दोस्तों। उम्मीद है कि आप सबको आज की टिप्स बहुत ज़्यादा बेहद पसंद आई होगी। अगर आज की टिप्स थोड़ा सा भी पसंद आई होगी दोस्तों तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट बार आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ अगले दिन अगले टिप्स।